अपने जिंदगी में आने वाले कठिनाइयों को मैप करने के लिए, जैसे हमें खुद उसके रंग में ढालने के लिए हमें खुद को अपडेट करने की जरूरत होती है, उसी तरीके से टेक्नोलॉजी में भी अपडेशन रिक्वायरमेंट, लोगों की बेसिक नीड और कॉम्प्लेक्सिटी को देखते हुए हमेशा की जाती है और होनी भी चाहिए। इसी सीक्वेंस में माइक्रोसॉफ्ट हमेशा अपने प्रोडक्ट को लेके अपडेशन करता रहता है और आपने देखे होंगे office के ना जाने कितने वर्जन आए, office 2003, 2007, 2010, 13, 16, 19 और office 365 सबसे लेटेस्ट में से एक। तो वैसे हम लोग काम चाहे किसी भी वर्जन में कर रहे हो, लेकिन लेटेस्ट office टूल्स के साथ कुछ लेटेस्ट अपडेट्स भी आते हैं और उसी अपडेटेड फीचर को सीखना जरूरी भी है और वक्त की डिमांड भी है। इसी सीक्वेंस में मैं आप लोगों के सामने इंट्रोड्यूस कर रहा हूं office 365 के जो भी नए फंक्शन आए हैं, चाहे वो xlookup हो, एक्स मैच हो, यूनिक हो, फिल्टर हो, सॉर्ट, सॉर्ट बाय, लेट, ये सारे फंक्शन जो बहुत ही इफेक्टिव हैं, हम इन सारे फंक्शन को भी सीखेंगे। लेकिन उसको सीखने से पहले हमें यह जानना होगा कि सीखेंगे कैसे। तो आगे लेके चलता हूं वीडियो में और microsoft office का इंस्टॉलेशन प्रोसेस, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो हम में से जैसे बहुत सारे लोग अलग-अलग वर्जन पे काम कर रहे होंगे, office कोई 2010 यूज कर रहे होंगे, 13 यूज कर रहे होंगे, 16 यूज कर रहे होंगे, 2019 वो यूज कर रहे होंगे, या बहुत सारे ऑफिसेस में अब subscription based Microsoft Office 365 version पे लोग काम कर रहे होंगे। अब मैं बात कर रहा हूं Microsoft Office for web use करने की, तो बात आती है पेड वर्जन और फ्री वर्जन, दोनों में कुछ तो फर्क होगा, क्योंकि हम लोग ऑलरेडी office 2019 तक यूज कर रहे हैं और उसमें जो फंक्शन अवेलेबल नहीं है वो फंक्शन 365 में अवेलेबल है, लेकिन जो हमारा फ्री वाला वर्जन है उसमें वो बहुत सारे चीजों की फैसिलिटी नहीं देता है। फ्री वाले वर्जन में क्या-क्या फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है वो अभी आपको तुरंत पता चल जाएगा। सबसे पहले आपको माइक्रोसॉफ्ट के प्रोडक्ट को यूज करना है तो माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट होना जरूरी है। तो सबसे पहला काम क्या करना होगा हम लोगों को, हमने एक ब्राउजर खोल लिया और यहाँ पे पहले हमें माइक्रोसॉफ्ट के साइट पे जाना होगा। तो सबसे पहला काम क्या किया मैंने, Microsoft dot com site open कर लिया और ओपन कर लेने के बाद यहाँ पे मुझे पहले अकाउंट क्रिएट करना है, अगर आपका अकाउंट बना हुआ नहीं है तो। तो पहला काम क्या करेंगे, यहां से आपको अकाउंट करना है, साइन इन कर लीजिए अगर मेरा अकाउंट बना हुआ है तो, नहीं तो आप क्या करेंगे, आपके केस में अगर नहीं बना रखा होगा तो create microsoft account, बहुत सिंपल सा प्रोसेस होता है, जैसे जीमेल की आईडी क्रिएट करते हैं, आप एक माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट क्रिएट कर लीजिए। ये काम आप माइक्रोसॉफ्ट डॉट कॉम साइट से भी जाके कर सकते हो या आउटलुक डॉट लाइव डॉट कॉम से भी यही काम कर सकते हैं। ये देख लीजिए, यहीं पे ऑप्शन है ना हमारे पास, या तो साइन इन कर सकते हैं, इस साइन इन पे क्लिक करूंगा, या फ्री अकाउंट आप क्रिएट कर सकते हैं। तो भी ये कह रहा है साइन इन करने के लिए, अकाउंट क्रिएट करने के लिए। तो आपके पास अगर अकाउंट नहीं तो पहले क्रिएट कर लीजिए और फिर से यहाँ लॉगिन कीजिए। जैसे मेरा ऑलरेडी बना हुआ है, ये मैं अपने अकाउंट को लॉगिन कर लिया यहाँ से, और लॉगिन कर लेने के बाद आपको जो इंटरफेस दिखेगा वो इस टाइप से दिखेगा। ये रहा आपको इस टाइप से आउटलुक का इंटरफेस दिख गया। अगर आप आउटलुक के थ्रू लॉगिन करते हैं तो आपको यहां पे दिखेंगे वो सारे प्रोडक्ट। इस पे ऐप लॉन्चर देख लीजिए, ये रहा आपका Microsoft Office 365 जिसमें आपको सारे प्रोडक्ट दिख रहे होंगे, ठीक है। या आपने अगर office डॉट कॉम से वहां से अगर लॉगिन किया होगा, आपको सारे प्रोडक्ट यहीं दिख जाएंगे, देख लीजिए। चाहे वो वर्ड हो, एक्सेल हो, पावर पॉइंट हो, आउटलुक हो, वन नोट हो, जितने भी प्रोडक्ट हैं माइक्रोसॉफ्ट के वो आपको यहीं पे दिख जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे अब आपको यूज क्या करना है, एक्सेल, तो मैंने क्लिक किया एक्सेल पे क्लिक कर दिया। वैसे ही जैसे आप नॉर्मली एक्सेल यूज करते हैं, न्यू ब्लैंक डॉक्यूमेंट। इसके इंटरफेस को दिखाने के साथ साथ मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं, वो फंक्शन जो मैं स्टार्टिंग इंट्रोडक्शन में सारे के सारे फंक्शन बताया था, उन सारे फंक्शन को अब आप यहां पे यूज कर सकते हैं। जैसे xlookup ये रहा आपके सामने, सॉर्ट ये रहा, सॉर्ट बाय ये रहा, इक्वल टू फिल्टर बहुत बढ़िया फंक्शन, इक्वल टू लेट, बहुत अच्छे अच्छे फंक्शन हैं इसमें जो मैं यूज करके इनको एग्जाम्पल के साथ डिटेल में सिखाऊंगा। साथ के साथ अगर मेरा कोई अपना फाइल है जिसके ऊपर मुझे काम करना है तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको क्या करना है, ये office लॉन्चर इस पर क्लिक कर देना और यहीं पे आपके पास ऑप्शन आ जाएगा अपलोड एंड ओपन। यहाँ पे जाइए और आपके पास जो भी फाइल बना हुआ है उस फाइल को यहाँ से ओपन कर सकते हैं। तो आपको ये Office 365 में ये ओपन कर देगा और साथ के साथ ये वन ड्राइव में भी लोड कर देता है, जिसको आप बाद में काम करने के बाद दोबारा फिर डाउनलोड कर सकते हो आज ऑफलाइन यूज के लिए। ये मेरे पास मान के चलते हैं ये सारे सीट डाउनलोड हो चुके हैं। अब यहाँ पे मान के चलते हैं मैंने इस फाइल पे काम कर लिया है और काम करने के बाद वापस फिर इसको मुझे डाउनलोड करना है तो आप इस पे क्लिक कीजिए, यहाँ से चले जाइए वन ड्राइव पे, यही फाइल आपको वहां भी दिखेगा। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जितने फाइल बनते जा रहे हैं उसकी कॉपी यहाँ पे सेव होता जा रहा है। जैसे हमारा कौन सा था, ये वाला फाइल था, इस पे क्लिक कीजिए और राइट क्लिक करके हमारे पास ऑप्शन होगा डाउनलोड करने का। हमने क्या किया, इस फाइल को डाउनलोड कर लिया ऑफलाइन यूज करने के लिए, ठीक है। तो आप अपने फाइल को अपलोड कीजिए, वहां पे जो भी फंक्शन चाहे वो xlookup एक्स मैच लगाइए और वापस डाउनलोड करके ऑफलाइन यूज कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस था जिसको यूज करके आप Office 365 के प्रोडक्ट को यूज कर सकते हैं। लेकिन आपको बताना चाहूंगा कि Free वर्सेस पेड में कुछ ना कुछ तो फर्क होगा। Free Microsoft Office 365 और सब्सक्रिप्शन बेस्ड Office 365 में ज्यादा फर्क होगा। जैसे हम लोग Office 2019 वर्जन यूज कर रहे हैं, यहाँ पे डेटा टैब में जाएं और यहाँ पे आपको बहुत ही जबरदस्त टूल कौन सा, पावर क्वेरी दिख रहा होगा। अब वही चीज इस वेब वर्जन में Office 365 में जाइए और डेटा टैब, यहां से पावर क्वेरी गायब, ठीक है, बहुत फर्क है। आपको कई सारे और भी फर्क दिखेंगे जैसे जैसे मैं सीरीज में आपके साथ आगे चलूंगा। जैसे विजुअल बेसिक एडिटर नहीं दिखेगा यहाँ पे, कौन सा, जो हमारा Free वर्जन है, लेकिन हमारे जो नए फंक्शन आए हैं उसको यूज करने के लिए सीखने के हिसाब से बढ़िया है, आप लोग उसको चाहे तो यूज कर सकते हैं बहुत आसानी से। तो अब आपसे मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में इसी Microsoft Office 365 के जो नए नए फंक्शन का नाम मैंने गिनाया उन फंक्शन के एग्जाम्पल के साथ। Thank you for your love and support to Innozant channel. Thank you.